आज हम सेयर करने वाले हैं आपके साथ में कि हलवाई जैसा दही हम कैसे जमाएं सर्दियों का सीजन चल रहा है और अगर हमें दही जमाना है तो हमें कौन सी वो ट्रिक अपनानी चाहिए जिससे हमारा दही एकदम गाड़ा जमें एकदम से कटने वाला जमें और बिलकुल एक बुद को बॉइल करना है गरम करना है तो ये दो ध narrative बॉइल किया हुआ है ने रखा था कच्छा दूद नहीं है हमारा तो हम इसको बॉइल मतलब यानि की ऊपर आलेंगे नहीं बस इतना गरम करेंगे जितना कि हमें दही के लिए चाहिए गरम, तो सर्दी स्टार्ट हो गई, स्टार्ट क्या मतलब पड़ी रही है, अच्छी खासी हो गई है कल सी ठंड, आज 20 दिसंबर हो गया है, और कल से जो है अच्छी खासी ठंड हो गई है, काफी, तो हमें दूद जो है थोड़ा सा तेज करना है और आप जब भी और जब जमाने की लिए रुद गरम करें रहीх जमाएं जब भी और आपको इद्दम गारा दही चाहिए अगर तो आप फुल क्रीम दूद ले और बिना पानी के दूद को गरम करें तो बहुत अच्छा दही लेकिन आज डही जमाने जा रहे हूं कि छे रखना था दोध करों दोध कर दिया है अगर इस ट्रिक से आप पढ़े हैं τους similarity मेरा दूद गरम हो रहा हैő तो यह दूद को पहले गरम हो जाने जाने Дीना है जय हम पार क्या चुतों लागते मेंuje की अदिनान गरम हो लीए तो उसके बाद हमुंडा के लिए तो ले Gee जमाते हैं तो एक गुनगुना सा होता है लेकिन हमें अभी थोड़ा तेज गरम लेना है तो हमारा दूद गरम हो चुका है और चलिए आप जमाते हैं तो हमने छोटी सी एक मत्की है हमने इसको ले लिया है आप जिस भी वर्तन में जमाएं वह वर्तन लेले और उसमें पहले जावन डालें तो जावन भी जो हमें गरमी कीfest थोड़ा सा जादा लेना है गरमी में तो बस मातर इतनी के लिए में किलीवल के दोज बंडमागे लिए लेका हें लेका अदीगे मटकका अ यह मैं अब दोझ आ धाल देगे और इसग्वक Мих्जा सर्ट spend पर जिपने सरे में लेके है अब यह नौल हम पर उपर को में अधू मैं थ्क नहीं हो यह जाओन द से तो देखें जितना इसमें बना हमने उतना इसमें कर दिया और उसके वाद अब इसको हम विश्कर की शाहता से और मिला देंगे वैसे तो मिल गया है हमने जब धार बना के दूद को उपर से डाला है तो अच्छी तरह से जो जावन है हमारा मिक्स हो चुका है लेकिन फिर भी हम और मिक्स कर देंगे इससे विश्कर से ताकि काफी अच्छे से एकडम से जो हमारा जावन है जो हमने दही डाला है इसमें वह अच्छे से मिक्स हो पहले तो इसको ढख देना है, ठीक है, अब और कौन सी ट्रिक अपनानी है, ताकि हमारा दही अच्छे से जम जाए, अगर हम ऐसा ही इसको छोड़ देंगे, तो थोड़ी देर में ये जो दूध है, वो ठंडा हो जाएगा, और दही हमारा बिलकुल नहीं जमेगा, कोई जमने अभी पूलल की जम एपनिस वह स्चाइक और दिखिए है, यह दैखिए यह लिया है, हमने बूल का इस्टॉल और इसको हमने डवल कर लिया है, यह देखिए, आपके पास इस्टॉल हो या शॉल हो या जैकेट हो वच्चे की, या कम्बल हो absence हो, ब्लेंकट को सभी हो बूलन कपड़े से अच्छी तरह से इसको कवर कर दीजिए यह देखे मैंने अच्छे से इसको कवर कर दिया है आप हम इसको ऐसे ही रात भर के लिए छोड़ देंगे अभी 10 बज़े हैं और मैं 10 बज़े जमा रही हूं रात के 10 बज़े हुए हैं और मैं कल सुभह आपको दिखाती हूँ कि हमारा दही कितना अच्छा जमेगा इस ट्रिक से, ये ट्रिक जो है सर्दियों के दिन में बहुत ही important है, या फिर आप दही मेकर में जमाएं तो आपका दही अच्छा जमेगा और अगर दही मेकर में आप नहीं जमाएंगी तो ये ट्रिक आपको जरूर ही करनी पड़ेगी तब ही दही आपका अच्छा जमेगा तो चलिए इसको छोड़ देते हैं और हम मिलते हैं आपसे सुभे शुबह हो चुकी है तो चलिए देख लेते हैं दही के क्या हाल है कैसा हमारा जमा है दही उमीद करती हूँ बहुत अच्छा जमा होगा एक दम से काड़ा जमा होगा एक दम से पीस काटने वाला जमा होगा तो चलिए धीरे धीरे आ रहा है सामने तो खुलते हैं पिटारा और देखते हैं कैसा है दही भारा तो देखिए दही हमारा एकदम से बढ़िया जमा है और हमारा दूद जो है वो जो है एकदम से पानी वाला था क्योंकि बैसा नहीं था तो देखिए हमारा दही कितना बढ़िया जमा है जब कि ये दूद हमारा जो है एक दम से बिना पानी का नहीं था क्योंकि हमने दूद बच रहा था तो हमने जमा दिया इस पेसल दूद हमने दही के लिए नहीं रखा था अगर दही के लिए रखती तो बिना पानी का रखती तो डेली में हम लोग थोड़ा सा पानी डालके गरम करते हैं तो वही दूद था हमारा हमें दिखाई दिया कि बच रहा है तो हमने दही जमा दिया तब भी देखिए हमारा दही जोगा कितना एकदम अच्छा जमा है बिलक जरूर कर देना चैनल पर नए हैं तो चैनल कर सब्सक्राइब कर लेना फिर मिलते हैं इसी तरह की रेस्पी के साथ new new recipe के साथ new new tips के साथ new new trick के साथ तब तक लिए thank you और हाँ उपना feedback जरूर देना कि आपको हमारी ये दही जमाने की trick कैसी लगी आपको हमारी वीडियो कैसी ल जै।